हेलो डियर स्टूडेंट्स, एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। उम्मीद आप सब ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में हम mental ability test का चैप्टर फाइव करने वाले हैं, जिसका नाम है analogy और Hindi में इसे हम बोलते हैं सादृश्यता। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इस चैप्टर से JAWAHAR NAVODAYA VIDYALAYA CLASS 6 के एग्जाम में पाँच मार्क्स का क्वेश्चन आता है दोस्तों, यानी टोटल चार क्वेश्चन आते हैं जो कि पाँच मार्क्स के होते हैं। तो इस वीडियो में दोस्तों आपको मैं बिल्कुल बेसिक से बताऊंगा कि analogy यानी सादृश्यता के क्वेश्चन आपको किस प्रकार सोल्व करने हैं ताकि पाँच में से आपको पाँच मार्क्स मिले, आपका कोई भी क्वेश्चन गलत ना हो। तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, वीडियो को शुरू से लास्ट तक बिल्कुल ध्यान से जरूर देखिएगा ताकि आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आ जाए। तो चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि analogy का मतलब होता क्या है। analogy का मतलब होता है कोरस्पोंडेंस या फिर सिमिलैरिटी यानी सादृश्यता। यानी दोस्तों अगर मैं सिंपल भाषा में बताऊं, इसके अंदर आपको करना क्या होता है, आप देख सकते हो आपके सामने क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है, एक क्वेश्चन दिया हुआ है। ये दोस्तों जो होती है इसको हम क्वेश्चन फिगर बोलते हैं, और दूसरी साइड जो चार आपको वन टू थ्री फोर करके दी होती है इसको हम आंसर फिगर्स बोलते हैं, यानी कि उत्तर आकृतियाँ बोलते हैं। इसमें दोस्तों आपको दो सेट दिए होंगे, पहला सेट ये रहा और दूसरा सेट ये रहा। ये जो पहला सेट है आप ध्यान से देखोगे, ये जो पहला सेट दिया हुआ फिगर्स का जिसमें दो आकृतियां हैं, ये कोलन के द्वारा सेपरेट की हुई है, अलग-अलग की हुई हैं। ये दूसरा सेट है आकृतियों का जिसमें जो भी कोलन के द्वारा ये भी सेपरेट है, लेकिन इस सेट में दोस्तों एक फिगर जो है वो मिसिंग है, सिर्फ एक ही फिगर का आपको पता है। और ये दोनों सेट दोस्तों, जो ये दोनों सेट हैं, ये दोनों सेट अलग किए गए हैं किसके द्वारा, डबल कोलन के द्वारा, ठीक है ना। अब होता क्या है, जो ये पहले सेट की आकृतियां हैं ये दोनों, इन दोनों में कुछ ना कुछ आपको रिलेशन फाइंड करना है, इनमें कुछ ना कुछ संबंध है, कुछ ना कुछ रिलेशन है दोस्तों। अब वो रिलेशन क्या है, दो-, देखो दोस्तों, इस आकृति में अगर आप देखोगे तो ऊपर एक सर्कल है, नीचे एक ट्रायंगल है, और इस आकृति में भी ऊपर एक सर्कल है, नीचे एक ट्रायंगल है, ठीक है। लेकिन दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे, ये जो ट्रायंगल है, ये जो सर्कल है पहले वाली आकृति में छोटा है और दूसरी में जाकर ये बड़ा हो गया, और नीचे जो ट्रायंगल है वो बड़ा था पहली आकृति में, दूसरी में ये क्या हो गया, छोटा हो गया। तो आप ध्यान से देख सकते हो यहाँ पे आपको रिलेशन पता चल गया है कि जो ऊपर सर्कल है वो ऊपर ही रहेगा, नीचे जो ट्रायंगल है वो नीचे ही रहेगा, बस इनका साइज चेंज हो जाएगा। तो यही रिलेशन दोस्तों आपको इन दोनों में लगाना है, यानी इस रिलेशन को फॉलो करने वाली जो आकृति है इन चारों में से आपको ढूंढनी है कि इन चारों में से कौन सी आकृति यहाँ पे आएगी जिसमें सेम रिलेशन लगेगा। तो दोस्तों अगर हम यहाँ पे बनाएं, ऊपर यहाँ पे क्या है, क्वाड्रिलेटरल है, चतुर्भुज है, चार भुजा वाला, और नीचे त्रिभुज है।
तो ऊपर तो चतुर्भुज ही रहेगा, नीचे त्रिभुज ही रहेगा इस रिलेशन के अकॉर्डिंग। बस फर्क क्या होगा, चतुर्भुज का साइज बड़ा हो जाएगा और त्रिभुज का साइज क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा। तो इस प्रकार की जो आकृति है वो आपका सही आंसर होगी। और आप देख सकते हो दोस्तों ऐसी आकृति ऑप्शन सेकंड में है, ना तो फर्स्ट है ना ही थर्ड है। फोर्थ में दोस्तों नीचे ट्रायंगल तो है लेकिन ट्रायंगल का साइज बड़ा है तो ये भी नहीं होगा क्योंकि ट्रायंगल का साइज छोटा होना चाहिए। तो ऑप्शन भी आपका सही उत्तर यहाँ पे हो जाएगा। तो इस प्रकार के क्वेश्चन दोस्तों आपसे पूछे जाते हैं। दोस्तों कुछ बच्चे मुझसे पूछ रहे थे कि सर हम jnv की तैयारी करना चाहते हैं तो उसके लिए एक बुक बता दीजिए। वैसे दोस्तों मैंने आपको बताया हुआ है कि सभी बुक्स अच्छी होती हैं, लेकिन एक बेस्ट बुक आपके लिए मैं लेकर आया हूँ जो कि है चक्षु पब्लिकेशंस की। आप स्क्रीन पे दोस्तों देख सकते हो बुक कुछ इस प्रकार है। यहाँ पे लिखा है Chakshu publication Jawahar Navodaya Vidyalaya class six की दोस्तों जो प्रिपरेशन है उसके लिए एक अच्छी बुक है। इसमें आपको तीनों पोर्शन मिलते हैं, mental ability test चाहे वो मैथ हो, ठीक है, या फिर लैंग्वेज हो, Hindi English जो भी आपने सेलेक्ट की हुई है, तो तीनों पोर्शन यहाँ पे आपको मिलते हैं। यहाँ पे आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मिलते हैं, बहुत ज़्यादा PRACTICE SET मिलते हैं छः और बारह सोल्ड पेपर यहाँ पे आपको मिलते हैं। इस बुक को दोस्तों आप ऑफलाइन भी खरीद सकते हो, अपने आसपास किसी भी बुक स्टोर से पता कर लेना अगर वहाँ पे अवेलेबल है। अदरवाइज दोस्तों इस बुक को आप ऑनलाइन भी मंगवा सकते हो। ऑनलाइन आप यहाँ पे इसको दोस्तों FLIPKART, AMAZON या स्नैपडील पे ऑर्डर कर सकते हो। और कुछ बच्चे लिंक के बारे में पूछ रहे थे, इनका लिंक दोस्तों मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा, तो आप वहां से चेक कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों जो चक्षु पब्लिकेशंस की तरफ से एक स्टडी गाइड के साथ साथ एक PRACTICE SET भी आता है। इस PRACTICE SET को खरीद कर दोस्तों आप अपनी जो प्रिपरेशन है उसको और भी मजबूत बना सकते हो। तो कॉम्बो पैक में आपको ये दोनों मिलेंगी, तो दोनों भी आप खरीद सकते हो। तो अभी ऑर्डर कीजिए दोस्तों FLIPKART, AMAZON, स्नैपडील पे अगर आप इस बुक को खरीदना चाहते हैं। तो चलिए दोस्तों टॉपिक पे वापस आते हैं। तो दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि किस टाइप के क्वेश्चन इस चैप्टर में पूछे जाने वाले हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों मैं आपको कुछ बातें बता देता हूं जो आपको ध्यान में रखनी है इस चैप्टर जो analogy है इस टाइप के क्वेश्चन को सोल्व करते टाइम। सबसे पहला दोस्तों आप ध्यान से देखो, यहाँ पे एक एक पॉइंट आपको ध्यान से सुनना है और उसको ध्यान में रखना है अपने, वही आपको इस चैप्टर में काम आने वाला है। पहला है look carefully the shape of designs. दोस्तों जो भी आपको आकृतियाँ इसमें दी जाएगी इस चैप्टर में, उसके शेप होगी जो, ठीक है ना, शेप को आपको ध्यान में रखना है। शेप्स को से रिलेटेड इसमें क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है ना, analogy बनेगी, तो शेप को आपको ध्यान में रखना है। कुछ दोस्तों रोटेशन से रिलेटेड भी क्वेश्चन बन सकते हैं, तो रोटेशन को भी आपको अच्छे से एनालाइज करना आना चाहिए कि कोई भी जो शेप है, ठीक है ना, आकृति है, वो कितने डिग्री पे रोटेट कर रही है, पैंतालीस पे, नब्बे पे, एक सौ पैंतीस पे, एक सौ अस्सी, कितने डिग्री पे रोटेट कर रही है आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों look the mirror image of the design, तो हो सकता है जो आपका रिलेशन बने वो मिरर इमेज का रिलेशन बने, यानी कोई आकृति आपको दी हुई है, जैसे आपको सिंपल आकृति बोलता हूँ मैं, एक एरो का साइन दिया हुआ है और इसका रिलेशन दे दिया कुछ इस टाइप के एरो के साथ, तो आप समझ सकते हो यहाँ पे दोस्तों मिरर इमेज बनी हुई है। तो इसका मिरर इमेज का जो ये पहली आकृति है इसकी मिरर इमेज बनेगी सेकंड वाली, ठीक है ना, तो इस टाइप का भी रिलेशन यहाँ पे हो सकता है। इसके अलावा दोस्तों साइड ऑफ डिज़ाइन, जो भी आकृति दी हुई है उसकी साइड से रिलेटेड भी analogy बन सकती है। जैसे कि आपको त्रिभुज दिया, त्रिभुज किससे रिलेटेड है, चतुर्भुज से। तीन भुजा वाला चार भुजा वाले से रिलेटेड है, तो आपको पूछ लेंगे कि चार भुजा वाला किससे रिलेटेड होगा। तो दोस्तों अगर तीन वाला चार से एक ज़्यादा से है तो चार वाला किससे हो जाएगा, पाँच वाली भुजाओं से, पाँच भुजा वाली आकृति से रिलेटेड हो जाएगा। तो साइड से रिलेटेड भी यहाँ पे क्वेश्चन आते हैं। इसके अलावा दोस्तों कुछ क्वेश्चन ऐसे आएंगे जिसमें कुछ ना कुछ जो डिज़ाइन है, डिज़ाइन के अंदर कुछ ऐड कर दिया जाएगा या कुछ डिलीट कर दिया जाएगा, वो आपको मैं आगे बताने वाला हूँ, आपको समझ में आ जाएगा। और कुछ क्वेश्चन ऐसे भी आ सकते हैं जिसमें जो डिज़ाइन की कुछ ना कुछ उसमें दोस्तों रिप्लेस कर देंगे, यानी कोई एक डिज़ाइन था उसकी जगह कुछ अन्य डिज़ाइन कर दिया, ठीक है ना, या फिर डिज़ाइन को रीअरेंज कर देंगे। कोई डिज़ाइन दोस्तों नीचे था ऊपर कर दिया, ऊपर था नीचे कर दिया। तो इस प्रकार इन चीज़ों को आपको एनालाइज करना है अच्छे से, इसी टाइप के दोस्तों क्वेश्चन बनेंगे। अब दोस्तों मेन जो चार टाइप होते हैं, ठीक है ना, जिनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पहला तो साइज के आधार पर, जैसा मैंने अभी अभी एक क्वेश्चन करवाया। दूसरा पोजीशन चेंज के आधार पर, पोजीशन भी चेंज हो सकती है फिगर के एलिमेंट की। तीसरा दोस्तों नंबर ऑफ साइड के आधार पर, यानी जो साइड होगी किसी भी जो भी शेप आपको दी हुई है उसमें कितनी भुजाएं होंगी, तो भुजाओं के आधार पर क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जैसे भी मैंने आपको बताया ट्रायंगल का और चतुर्भुज का, तीन भुजा वाली चार भुजा वाली से रिलेटेड है तो चार वाली किससे हो जाएगी, पाँच से, एक ज़्यादा से, ठीक है ना। इसके अलावा रोटेशन से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं। तो दोस्तों एक एक करके हम पढ़ते हैं। तो टाइप वन आपने पढ़ लिया है साइज़ वाला। अब हम टाइप टू, टू की बात करने वाले हैं यहाँ पे, जो कि है पोजीशन वाला, ठीक है ना। तो पोजीशन में देखो आपको क्या करना होता है, तो बिल्कुल ध्यान से समझना, बहुत ही ईजी है, बस आपको समझना है, फिर आपको ईजी लगने लगेगा और आप खुद भी क्वेश्चन बना पाओगे। तो दोस्तों एक सेट ये दिया हुआ है और एक सेट ये दिया हुआ है, इसमें आपको रिलेशन फाइंड करना है क्या है, और वही रिलेशन यहाँ पे आपको लगाना है, और वो रिलेशन लगाकर कौन सी शेप इन चारों में से आएगी, इन चार उत्तर आकृतियों में से कौन सी आकृति यहाँ पे आएगी, वो आपको ढूंढना है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे देखिए, जो पहली आकृति है इसके अंदर क्या है, सबसे अंदर त्रिभुज दिया है, उसके बाद चतुर्भुज दिया है, और फिर यहाँ पे क्या दिया है, एक सर्कल दिया है, ठीक है। लेकिन जो सेकंड है जिसके साथ इसका रिलेशन है उसमें देखो क्या बना है। अगर आप ध्यान से देखोगे जो चतुर्भुज है, ठीक है ना, उसके अंदर पहली वाली में क्या था, ट्रायंगल था, लेकिन इस वाली में इसके अंदर क्या आ गया, सर्कल आ गया, ठीक है ना। अब जो पहले वाली थी इसमें सर्कल बाहर था, लेकिन दूसरी वाली में सर्कल कहाँ पे आ गया, अंदर। पहले वाली में त्रिभुज अंदर था और त्रिभुज कहाँ चला गया, दूसरी वाली में बाहर चला गया। तो रिलेशन आपको समझ में आ गया होगा। क्या समझ में आया, इसमें तीन शेप्स दी हुई हैं, एक सबसे बीच में, फिर एक उसके ऊपर और एक सबसे बाहर। जो बीच वाली शेप है वो वहीं के वहीं रहेगी, यानी कि चतुर्भुज वहीं के वहीं रहा। जो बाहर थी, सर्कल बाहर था वो अंदर आ गया, और जो ट्रायंगल अंदर था वो कहाँ चला गया, बाहर चला गया। तो ये यहाँ पे दोस्तों रिलेशन है। अब इसी रिलेशन का यूज़ करना है आपको यहाँ पे थर्ड और फोर्थ में। तो देखो दोस्तों, अगर मैं थर्ड की बात करूँ, जो थर्ड शेप है इसमें क्या है, सबसे पहले बीच में तो दिया हुआ है आपको सर्कल, सर्कल के अंदर दिया हुआ है आपको चतुर्भुज, और चतुर्भुज के बाहर भी एक चतुर्भुज आपको दिया हुआ है थोड़ी सी अलग शेप का, ठीक है ना। अब होगा क्या, ट्रायंगल तो दोस्तों अंदर ही रहेगा, ठीक है ना, जो अंदर वाला चतुर्भुज है वर्ग टाइप का वो आ जाएगा बाहर, वो आ जाएगा बाहर, और जो बाहर वाला दोस्तों चतुर्भुज है थोड़ा इस टाइप का वो आ जाएगा अंदर। तो इस प्रकार के कुछ शेप आपकी बनने वाली है। तो अगर आप ध्यान से देखोगे पहला तो नहीं होगा क्योंकि पहले में आप देख सकते हो बाहर सर्कल है, बाहर क्या है सर्कल है, और ये तीसरा चौथा भी नहीं होगा क्योंकि इन दोनों में बाहर क्या है दूसरे टाइप वाला जो है चतुर्भुज है जो वो नहीं आएगा, ठीक है ना। बिल्कुल स्ट्रेट ऐसे ऐसे वाला चतुर्भुज यहाँ पे आने वाला है दोस्तों वर्ग टाइप का। तो अगर आप ध्यान से देखोगे इस टाइप का किसमें बना है, सेकंड में ही बना है, ठीक है ना, सेकंड में बना है। वर्ग है जो वो बाहर आया है स्क्वायर, फिर सर्कल आया है, और फिर जो बाहर वाली जो मतलब बाहर वाला जो चतुर्भुज था वो अंदर आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा। तो ये पोजीशन चेंज वाले क्वेश्चन हैं। इसके अलावा दोस्तों नंबर ऑफ साइड वाले क्वेश्चन भी आपके पास आ सकते हैं जो भी मैंने आपको बताया था। तो आप ध्यान से देखोगे ये पहला सेट है, ये दूसरा सेट है। पहले सेट की पहली आकृति त्रिभुज है और दूसरी आकृति चतुर्भुज है, यानी तीन साइड थी, बाद में कितनी होगी चार, एक बढ़ गई। अब दूसरे सेट में पहली आकृति चतुर्भुज है जिसमें चार साइड है, तो बाद की जो आकृति आएगी उसमें एक साइड बढ़ जाएगी, पाँच हो जाएगी। तो अगर आप ध्यान से देखोगे इसमें तीन है, इसमें छः है, इसमें पाँच साइड है, इसमें भी छः साइड है। तो अगर हम रिलेशन देखें तो रिलेशन के अकॉर्डिंग कौन सी आकृति आनी चाहिए, पाँच साइड वाली, और पाँच साइड वाली एक ही है जो कि कौन सी थ्री वाली है, तो ये आपका सही आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार साइड वाले क्वेश्चन आते हैं। अब आगे दोस्तों चौथा टाइप, चौथा टाइप है रिलेशन रोटेशन वाले। तो रोटेशन वाले भी दोस्तों बहुत ही ईजी होते हैं, आपको रोटेशन देखना है बस कितने डिग्री का है। अगर आपको यहाँ पे पता चल गया कितने डिग्री का है और किस डायरेक्शन में है, क्लॉकवाइज है या एंटी क्लॉकवाइज है, तो वही दोस्तों आपको रिलेशन यहाँ पे लगा देना है। तो दोस्तों कोई भी एक सिरा इसका पकड़ दो, ए मैं ये वाला साइड लेता हूँ इसकी, ठीक है ना, ये नीचे की तरफ थी लेकिन दूसरी साइड कहाँ हो गई, इस साइड हो गई, यानी कि दोस्तों कितना डिग्री ये मूव कर गया। तो ध्यान से देखोगे तो कितना डिग्री मूव किया, यहाँ से यहाँ चला गया, यानी इस साइड चला गया। तो ये होता है दोस्तों 45 डिग्री, यहाँ पे बनेगा 90 डिग्री और फिर बनेगा 135, 45, 90 और 135, 135 डिग्री दोस्तों रोटेट किया है किस डायरेक्शन में, ऊपर की तरफ ऐसे, है ना, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, घड़ी की उल्टी दिशा में क्या है ये मूव किया है, रोटेट किया है। तो अब घड़ी की उल्टी दिशा में ही हमें रोटेट करना है, कौन सा, दूसरे वाला, ठीक है ना, ये वाला भी दोस्तों रोटेट करना है घड़ी की उल्टी दिशा में। देखो कैसे रोटेट करेंगे, किस किस दिशा में है ये, इस दिशा में है, तो एंटी क्लॉकवाइज दिशा कौन सी बनेगी, ये वाली, ठीक है ना, एंटी क्लॉकवाइज दिशा कौन सी बनेगी दोस्तों, ये वाली बनेगी। तो इसको करो, यहाँ पे आएगा दोस्तों 45, ठीक है ना, यहाँ पे क्या आएगा 45, फिर यहाँ पे बनेगा 90 और फिर यहाँ पे बनेगा दोस्तों 135। तो कितना बन गया टोटल 135 ये यहाँ पे बनेगा, यानी कुछ इस प्रकार से ए आपका आना चाहिए। तो कुछ इस प्रकार से ए रुको दोस्तों, यहाँ पे थोड़ा हम मिस्टेक हो गई, थोड़ी सी यहाँ पे मिस्टेक हो गई। अगर आप ध्यान से देखोगे तो 135 तो यहाँ पे बनेगी, ठीक है ना। ये तो मैंने 90 और जोड़ दिया, 90 नहीं जोड़ना था, ठीक है ना, मैंने यहाँ पे 90 ऐड कर दिया। तो यहाँ पे क्या बनेगा दोस्तों, अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये कितना था, ये इस साइड है शेप, यहाँ पे बनेगी 45, फिर 45 और नीचे आएगी 90 बन गया, फिर 45 और नीचे आएगी 135, तो नीचे आएगी शेप इसकी, तो इस टाइप से बनेगी, ठीक है ना। तो इस टाइप से दोस्तों इसकी शेप बनेगी, तो उल्टा ए आएगा, तो फोर्थ वाला आपका सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा। एक बार दोबारा बता देता हूँ दोस्तों, यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे इसका ए की जो ये वाला सिरा कहाँ पे नीचे है और इस आकृति में कहाँ चला गया, इस साइड चला गया, यानी यहाँ चला गया। तो कितना डिग्री घूमा, यहाँ पे आएगा 45, फिर आएगा 90 और फिर यहाँ पे आ गया दोस्तों 135 डिग्री, 135 डिग्री। सेम काम दोस्तों इसमें करना है आपको, इसको 135 घुमाना है, ठीक है ना, एंटी क्लॉक में। तो सबसे पहले 45, फिर यहाँ पे 90 और फिर यहाँ पे 135 डिग्री, ठीक है ना, फिर यहाँ पे 135 डिग्री। तो 135 डिग्री घूम के नीचे की तरफ आ गया, किसकी तरफ आ गया, नीचे की तरफ, यानी कुछ इस टाइप से दोस्तों शेप बनेगी। तो चौथा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। तो टोटल ये चार टाइप के दोस्तों क्वेश्चन आएंगे। कौन कौन से दोस्तों, सबसे पहला दोस्तों साइज के आधार पर, ठीक है, फिर उसके बाद पोजीशन चेंज के आधार पर, फिर उसके बाद दोस्तों अगर आप देखोगे नंबर ऑफ साइड के आधार पर, और दोस्तों जो लास्ट है चौथा वो है रोटेशन के आधार पर। तो उम्मीद है कंसेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। अब दोस्तों मैं आपको करवाने वाला हूं पिछले साल में आए हुए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, तो ध्यान से आपको क्वेश्चंस को करने वाले करना है, ठीक है ना। मैं दोस्तों आपके लिए 30 क्वेश्चन लेकर आया हूँ, तो आपको क्या करना है, एक पेज निकालो जल्दी से और उस पेज पे 1 से 30 तक गिनती लिख लो, ठीक है। और जो भी मैं क्वेश्चन आपको करवाने वाला हूँ, मेरे आंसर देने से पहले आपको खुद आंसर देना है, और फिर जब मैं आंसर उसका बताऊंगा सही आंसर, तो आपको चेक करना है कि वो आपका क्वेश्चन सही है या गलत है। तो लास्ट में आपको बताना है कि 30 में से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन फर्स्ट दोस्तों आपके सामने दिया हुआ है, आप देख सकते हो। इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, एक दोस्तों आपको क्वेश्चन फिगर्स दी हुई हैं यहाँ पे, आपको पता है इसमें दो सेट होते हैं, ये दो सेट रहे। पहले सेट में आपको रिलेशन ढूंढना है और दूसरे सेट में वो रिलेशन लगाना है और पता करना है कि यहाँ पे कौन सी आकृति आएगी इन चार आंसर फिगर्स में से जिससे रिलेशन सही लग जाए, ठीक है ना। तो सबसे पहले देखो <clears throat> हमें करना है रिलेशन फाइंड। इन दोनों में देखो अभी अभी जो क्वेश्चन करवाया बिल्कुल उसी जैसा क्वेश्चन है, ठीक है ना। तीन शेप दी हुई है, सबसे बाहर है आपका वृत्त है यानी कि सर्कल है, फिर दोस्तों वर्ग है यानी कि स्क्वायर है, और फिर सबसे अंदर है यहाँ पे त्रिभुज, ठीक है। दूसरी में आप देखोगे त्रिभुज सबसे बाहर है, बीच में दोस्तों वर्ग यानी स्क्वायर है और सर्कल बिल-, बिल्कुल बीच में अंदर है। तो जल्दी से बताओ आप एक बार इस शेप से कौन सी शेप बनेगी। आपको पैटर्न पता चल गया होगा, मैं एक बार और बता देता हूँ क्या पैटर्न लगा है इसमें। बीच वाली तो दोस्तों बीच में ही रही, सर्कल सबसे बाहर था वो सबसे अंदर आ गया, त्रिभुज सबसे अंदर था वो सबसे बाहर चला गया। तो कुछ इस टाइप का दोस्तों यहाँ पे रिलेशन लगा हुआ है। तो जल्दी से ये वाला रिलेशन इसमें लगाओ। तो दोस्तों पोज करके इसका आंसर आपको अपनी नोटबुक में लिख लेना है। उम्मीद है आपने लिख लिया होगा। अब मैं इसका आंसर आपको बताता हूँ। दोस्तों बीच में क्या है, यहाँ पे वर्ग है तो बीच में ही रहेगा, ठीक है ना। बीच में क्या है, यहाँ पे वर्ग है तो ये दोस्तों कहाँ पे रहेगा, बीच में ही रहेगा। अंदर दोस्तों सर्कल है तो सर्कल कहाँ पे आ जाएगा, बाहर। और बाहर क्या है, ट्रायंगल है तो ट्रायंगल कहाँ पे आ जाएगा, अंदर। तो इस टाइप की शेप आपकी बनने वाली है। तो अगर आप ध्यान से देखोगे इस टाइप की शेप कौन सी है, ये तो नहीं है, इसमें तो बाहर चतुर्भुज वर्ग है, ठीक है ना। बाहर तो हमारा क्या आना चाहिए, सर्कल आना चाहिए। इसमें भी सर्कल नहीं है और चौथी में भी सर्कल नहीं है। सर्कल दोस्तों किसमें, तीसरी में है बाहर, किसमें है, तीसरी में। तो इसका मतलब दोस्तों क्या होगा, जो ऑप्शन तीन वाला है वो आपका सही आंसर हो जाएगा। तो वो आपको भी बताना है कमेंट करके कि आपका आंसर सही है या गलत है। अब दोस्तों हम करते हैं question number second. Question number second में अगर आप ध्यान से देखोगे दोस्तों, ये आपको क्वेश्चन फिगर दी हुई है और इसकी आंसर फिगर यहाँ पे दी हुई है ऊपर, ठीक है ना, ऊपर दी हुई है। तो इसमें आपको रिलेशन ढूंढना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे रिलेशन ढूंढने की देखते हैं क्या बनेगा। अगर आप ध्यान से देखोगे दोस्तों, इसमें मिरर इमेज वाला रिलेशन बना है। मिरर इमेज यानी कि जो दूसरी आकृति है वो पहली आकृति की मिरर इमेज है, दर्पण प्रतिबिंब है। देखो ये ऐसे था और कुछ नीचे आया, फिर इस टाइप से हो गया। जब इसको दर्पण में रखोगे, शीशे में रखोगे, तो शीशे में कुछ इस टाइप से आपको दिखाई देगा, इसका उल्टा हो गया, ठीक है ना, इस टाइप से दिखाई देगा। अब अगर ये दर्पण प्रतिबिंब है दूसरे वाला, तो मतलब कि जो चौथे वाला आएगा वो भी तीसरे वाले का क्या होगा, दर्पण प्रतिबिंब होगा। तो दर्पण प्रतिबिंब यानी कि मिरर इमेज होगी। तो तीसरे वाली शेप कैसी है, कुछ इस टाइप से है, फिर यहाँ पे कुछ ऐसे है और कुछ इस साइड ऐसे है। तो दर्पण प्रतिबिंब में क्या होगा, एरो किस साइड आएगा, इस साइड, और ये दोनों सेम आ जाएंगे इस इस साइड। ये ऊपर है तो ऊपर ही रहेगा, इस साइड रहेगा, ठीक है ना। तो कुछ इस प्रकार की शेप आपकी बनने वाली है। तो हम देखते हैं इस प्रकार की शेप कौन सी है इन दोनों में से। तो देखो दोस्तों ये तो नहीं होगी, क्यों, क्योंकि अभी मैंने आपको बताया शेप कैसी बनेगी, कुछ इस टाइप से बनेगी, इस टाइप से। जो ये वाला ऊपर आप देख सकते हो डंडा है, ये यहाँ पे आएगा, इस साइड आएगा, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पे जो डंडा है वो नीचे दिया हुआ है तो ये तो नहीं होगी। हाँ, दूसरी हो सकती है, तीसरी भी नहीं होगी क्योंकि इसमें ये बिल्कुल नीचे दे दिया, और चौथी भी नहीं होगी क्योंकि इसमें तो इस साइड दे दिया और वो भी नीचे करके दिया हुआ है। तो दूसरे वाला ही दोस्तों आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, ठीक है ना। आप देख सकते हो दूसरे वाला आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों question number three. Question number three में देखो दोस्तों, क्वेश्चन फिगर आपको दी हुई है, ठीक है ना। क्वेश्चन फिगर में आपको क्या सेट दिया हुआ है, ये वाला सेट दिया है, और ये आपको दोस्तों बताना है रिलेशन ढूंढ के कि यहाँ पे क्या आएगा इन चार आकृतियों में से। तो दोस्तों सबसे पहले हमें रिलेशन ढूंढना है। रिलेशन में क्या है, ये एरो है जो इस साइड है, ठीक है ना, लेकिन यहाँ पे एरो कहाँ हो गया, ऊपर हो गया। तो अगर आप ध्यान से देखोगे किस साइड था एरो, इस साइड हो गया, किस साइड, इस साइड। तो कितने डिग्री घूम गया, 90 डिग्री घूम गया। किस दिशा में, घड़ी की अपोजिट दिशा में, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो यहाँ पे रोटेशन हो रहा है। तो यहाँ पे भी दोस्तों क्या होगा, रोटेशन होगा। क्या होगा, रोटेशन होगा। कोई भी एक साइड पकड़ लो यहाँ से, मान लो मैं ये वाली साइड ले लेता हूँ, ठीक है ना। अब इसको 90 डिग्री रोटेट करना है इस साइड, तो 90 डिग्री रोटेट करूँगा तो यहाँ पे ऐसे आ जाएगी। कैसे आ जाएगी? ऐसे। मतलब अगर हम बात करें जो ये वाली थी ये यहाँ पे आ गई, तो ये वाली कहाँ आएगी? ऊपर आ जाएगी। तो इस टाइप से आपकी फिगर बन जाएगी रोटेट होने के बाद, ठीक है ना। तो रोटेट होने के बाद दोस्तों कुछ इस टाइप से आपकी फिगर बनेगी। और आप देख सकते हो इस टाइप की फिगर कौन से ऑप्शन में है, चौथे वाले में है, तो चौथे वाला ऑप्शन दोस्तों आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। तो क्वेश्चन नंबर फोर दोस्तों ये रहा आपके सामने। दोस्तों आपको एक एक क्वेश्चन को पहले खुद सोल्व करना है और फिर कमेंट करके बताना है कि आपका आंसर क्या आया है। चेक करने के बाद फिर वो सही है या गलत है ये भी आपको बताना है, और लास्ट में ज़रूर बताना स्कोर कितना रहा तीस में से। तो दोस्तों चौथा क्वेश्चन ये रहा, ये इसकी उत्तर आकृतियाँ दी हुई है, ठीक है। तो चलिए करते हैं इसको सोल्व। तो रिलेशन दोस्तों बहुत ही ईजी आपको समझ में आ रहा होगा। एक यहाँ पे वर्ग दिया है, वर्ग के अंदर क्या था? क्रॉस था। तो यहाँ पे भी वर्ग है, बस हुआ क्या, वो क्रॉस क्या हो गया, बड़ा हो गया। क्रॉस क्या हो गया दोस्तों, बड़ा। तो यहाँ पे क्या दिया है दोस्तों, सर्कल दिया है, सर्कल के अंदर प्लस था तो ये प्लस भी क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा, और इस टाइप की शेप आपका राइट आंसर हो जाएगी, जो कि ऑप्शन सेकंड में है। तो ऑप्शन सेकंड आपका सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद बात करें क्वेश्चन नंबर फाइव की। क्वेश्चन नंबर फाइव में दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे तो क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या है, एक लाइन दी हुई थी, एक क्या दी हुई है, लाइन दी हुई है, ठीक है ना, एक लाइन दी हुई है दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव में। और इस लाइन के इस साइड तो दिया है ट्रायंगल, ठीक है ना, इस लाइन के ऊपर तो क्या बना है ट्रायंगल, और नीचे क्या बना है क्रॉस का साइन, नीचे क्या बना है क्रॉस का साइन। अब हुआ क्या, इस लाइन से क्या बन गया, बाद में ट्रायंगल दिखा दिया बना हुआ, क्या बना हुआ दिखा दिया, ट्रायंगल बना हुआ दिखा दिया यहाँ पे, और क्रॉस का साइन ऊपर आ गया और नीचे क्या आ गया, माइनस का या डंडा आ गया, ठीक है ना। अगर आप ध्यान से देखोगे यहाँ पे भी तीन चीज़ें थी पहली आकृति में, ट्रायंगल था, एक डंडा था और एक क्रॉस था। और इसमें भी दोस्तों तीन चीज़ें दूसरी में, कहाँ पे ट्रायंगल भी है, क्रॉस भी है और डंडा भी है। लेकिन हुआ क्या, इनकी पोजीशन चेंज कर दी। क्या कर दी, पोजीशन चेंज। जो सबसे ऊपर था वो सबसे बीच में आ गया, नीचे आ गया, ठीक है ना। इसके नीचे जो सबसे नीचे था क्रॉस था वो सबसे ऊपर चला गया, क्रॉस कहाँ चला गया, सबसे ऊपर, और जो डंडा था वो सबसे नीचे आ गया। देखो दोस्तों मैं एक बार और आपको बताता हूँ, सबसे ऊपर कौन था, ट्रायंगल, उससे नीचे कौन था, डंडा, फिर कौन था दोस्तों यहाँ पे त्रिभुज था, ठीक है ना, और सॉरी यहाँ पे क्रॉस था, कौन था यहाँ पे, क्रॉस था सबसे नीचे। अब हुआ क्या दोस्तों, ध्यान से देखना, बीच में क्या था, बीच में डंडा सा था, माइनस था जो सबसे बड़ा था, ये जो माइनस वाला है सबसे नीचे आ गया, नीचे आ गया यानी कि यहाँ पे आ गया, ठीक है ना। जो सबसे नीचे था क्रॉस वो सबसे ऊपर चला गया, चला गया, और जो सबसे ऊपर था वो बीच में आ गया, और क्या हो गया, बड़ा हो गया। तो बड़ा हो गया यानी कि जो ट्रायंगल है वो बड़ा हो जाएगा और बीच में आ जाएगा। अब यही जो आपको आ, क्या है रिलेशन है वो यहाँ पे लगाना है। अब रिलेशन में क्या था दोस्तों, अगर हम देखेंगे पांचवी आकृति में सबसे ऊपर दोस्तों सर्कल दिया है, नीचे आपको क्या दिया है, एक नीचे आपको क्या दिया है, चतुर्भुज दिया, आयत दिया है, और उसके भी नीचे क्या दिया है, एक प्लस का साइन दिया है। तो सबसे पहले क्या होगा, बीच वाला तो सबसे नीचे आ जाएगा, बीच वाला यानी कि जो है, जो आपका चतुर्भुज है, आयत है, वो सबसे नीचे आ जाएगा, छोटा हो जाएगा। जो सबसे नीचे है वो सबसे ऊपर चला जाएगा, प्लस चला जाएगा सबसे ऊपर। और जो सबसे ऊपर था जो कि सर्कल था वो बीच में आ जाएगा और बड़ा हो जाएगा। क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। तो कुछ इस टाइप का शेप आपकी बनेगी। बीच में सबसे बड़ा तो सर्कल होगा, इसमें सर्कल नहीं है, इसमें सर्कल नहीं है, इन दो में सर्कल है। और नीचे दोस्तों आपका क्या होगा, चतुर्भुज, ऊपर प्लस का साइन, तो ये चौथे वाले में आपको देखने को मिल रहा है। तो ऑप्शन फोर आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार दोस्तों आपको पैटर्न का पता लगाना है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। तो जल्दी से एक बार आप भी इसका आंसर दीजिए। तो दोस्तों सिक्स्थ में अगर आप ध्यान से देखोगे, कुछ इस टाइप का एक आपको इमेज दी हुई है, ठीक है ना। और ये इमेज दोस्तों सेकंड में भी है, बस सेकंड में क्या हुआ, ये इमेज थोड़ी सी उल्टी हो गई। क्या होगी, उल्टी हो गई, ठीक है ना। अब इस इमेज में नीचे क्या दिए हुए हैं, तीन प्लस दिए हुए हैं, और बाहर ऊपरली साइड कितने दिए हैं, दो प्लस दिए हैं। लेकिन जब इससे सेकंड इमेज बनी, इसमें क्या हुआ, जो दो प्लस ऊपर थे वो ऊपर ही रहे, लेकिन वो अंदर अंदर आ गए, और नीचे तीन प्लस थे तो वो नीचे ही रहे, लेकिन वो क्या हो गए, इस आकृति से बाहर हो गए। तो रिलेशन में क्या बना हुआ ध्यान से देखो। सबसे पहले तो जो शेप थी वो उल्टी हो गई, अप डाउन, ठीक है ना, ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर हो गई। उसके बाद क्या हुआ, जो प्लस के साइन थे ऊपर वाले जो बाहर थे वो अंदर आ गए, और नीचे वाले जो अंदर थे वो बाहर चले गए। तो यहाँ पे दोस्तों रिलेशन लगा हुआ है। अब यही रिलेशन आपको लगाना है। सबसे पहले ट्रायंगल को उल्टा कर देंगे, ट्रायंगल को उल्टा करेंगे तो कुछ ऐसा बनेगा। इसके बाद जो ऊपर वाला दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है सर्कल है, ठीक है ना, वो तो आ जाएगा अंदर जो बाहर है, ठीक है ना, जैसे कि यहाँ पे हुआ है। और जो नीचे वाले अंदर है वो कहाँ हो जाएंगे, वो बाहर हो जाएंगे। कहाँ हो जाएंगे, बाहर हो जाएंगे। तो कुछ इस टाइप से आपकी जो शेप है वो बननी चाहिए। तो अगर आप देखोगे इस टाइप की कहाँ पे बनी, ऑप्शन तीन में बनी है, ठीक है ना। ये तो बिल्कुल भी नहीं होगी वन और फोर, क्योंकि इसमें सॉरी वन तो बिल्कुल भी नहीं होगा, ट्रायंगल ही सीधा है। उसके बाद अगर हम बात करेंगे सेकंड की, सेकंड में दोस्तों क्या किया है, ऊपर दो दे दिए, नीचे एक दे दिया, लेकिन ये गलत है क्योंकि ऊपर एक ही दोस्तों सर्कल रहना चाहिए, नीचे रहेंगे दो। अब चौथे वाले में ऊपर एक है, नीचे दो तो है, लेकिन इस ऊपर भी बाहर कर दिया, नीचे भी बाहर कर दिया, इसलिए ये भी नहीं होगा। तीसरे वाला ही सही बना है, ऊपर वाला सर्कल अंदर आएगा, नीचे वाले दो सर्कल बाहर आएंगे, ठीक है। तो इस प्रकार आपको रिलेशन ढूंढना है और वो लगाना है। अब दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन देखो, क्वेश्चन नंबर सेवन को ध्यान से देखो। इसमें एक एरो था, ठीक है ना, फिर यहाँ पे दो एरो ऊपर की साइड थे और फिर एक you type का दिया हुआ था। अब हुआ क्या दोस्तों, ये वाला पलट गया, ऐसे आ गया, फिर ये भी पलट गया, कुछ इस टाइप से हो गया, ये भी पलट गया, कुछ इस टाइप से हो गया, ये भी पलट गया, कुछ इस टाइप से हो गया। यानी सब चीज़ों को दोस्तों 90 डिग्री पर रोटेट कर दिया। कितने डिग्री पर रोटेट कर दिया, 90 डिग्री पे। इस साइड रोटेट कर दिया 90 डिग्री पे। किस डायरेक्शन में, क्लोकवाइज में, ठीक है ना, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में 90 डिग्री पे रोटेट कर दिया गया इनको। अब सेम काम किस में करना है, इसमें करना है।
इनको भी दोस्तों क्या करना है, रोटेट करना है। तो सबसे पहले नीचे वाली है जो, वो कैसे आएगी, इस टाइप से आएगी। फिर जो ये दो दी हुई है ये कुछ इस टाइप से आएगी। फिर जो ये साइन दिया हुआ है ये कुछ इस टाइप से आ जाएगा। तो ये वाली शेप आपकी बनेगी। अगर आप देखो कौन से ऑप्शन में बनी है। ऑप्शन वन अगर चेक करें, ये वाला है बिल्कुल सही है। दो एरो इस साइड होने चाहिए, लेकिन इसमें दो एरो इस साइड नहीं है। अगर आप ध्यान से देखोगे एक है दोस्तों राइट साइड में, जो नीचे वाला है वो तो लेफ्ट साइड में दिया हुआ है, तो ये गलत हो जाएगी, ये तो नहीं होगी। सेकंड की बात करें, पहली शेप बिल्कुल सही है इस जैसी है ना, दो एरो राइट में है, एक नीचे वाला लेफ्ट में, तो बिल्कुल सही सेकंड में सेम दिया हुआ है। थर्ड में भी अगर आप देखोगे तो ये एरो की गड़बड़ है, और फोर्थ में भी देखोगे तो एरो की गड़बड़ है। तो ना तो थर्ड होगा ना फोर्थ होगा, सिर्फ कौन सा ऑप्शन सही होगा आपका, सेकंड ऑप्शन दोस्तों बिल्कुल यहाँ पे सही हो जाएगा सेवन का। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। तो क्वेश्चन नंबर एट में अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे दोस्तों क्या दिया हुआ है, एक चतुर्भुज दिया हुआ है और यहाँ पे बाहर जो साइड है वो निकली हुई है। अब हुआ क्या इससे, चतुर्भुज ही रहा, लेकिन जो बाहर साइडें निकली हुई थी उनकी जगह अंदर दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ा डार्क डार्क हो गया, ठीक है ना। बस सेम काम यहाँ पे करना है, त्रिभुज दिया है तो त्रिभुज आएगा और दोस्तों साइडों में क्या हो जाएगा, थोड़ा डार्क हो जाएगा, साइडों में क्या हो जाएगा, थोड़ा डार्क हो जाएगा। तो ऑप्शन जो सेकंड वाला है इसका सही उत्तर हो जाएगा, बहुत ही ईजी है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन भी दोस्तों बहुत ही ईजी है। बाहर दोस्तों आयत है, अंदर सर्कल है, तो सर्कल बाहर चला गया, आयत अंदर आ गई, यानी जो बाहर था वो अंदर आ गया, अंदर वाला बाहर। इसमें भी सेम काम होगा। बाहर पंचभुज है तो पांच भुजा वाली आकृति कहाँ पे आ जाएगी, अंदर आ जाएगी, ठीक है ना। तो थोड़ा दोबारा बनाता हूँ, जो पंचभुजा वाली आकृति है वो कहाँ पे आ जाएगी, वो अंदर आ जाएगी, और जो ट्रायंगल है वो अंदर था वो कहाँ आएगा, ट्रायंगल आ जाएगा दोस्तों आपका बाहर, ठीक है ना। ट्रायंगल आपका कहाँ पे आ जाएगा, बाहर आ जाएगा। कुछ इस टाइप से आपकी शेप बनेगी। तो ट्रायंगल बाहर और जो पंचभुजा वो अंदर, ऑप्शन तीन में दिया है, ऑप्शन तीन आपका सही हो जाएगा। उसके बाद बात करते हैं दसवें की। टेंथ क्वेश्चन में आप देखोगे तो ये रोटेट हो गया किस हिसाब से, देखो पहले क्या था, एक यहाँ पे क्या दिया हुआ है, मैं आपको बना के दिखाता हूँ क्या दिया हुआ है। एक इस टाइप की शेप दी हुई है ये वाली, फिर यहाँ पे नीचे की तरफ क्या किया है, डार्क किया है, और ये दिया हुआ है एक लाइन और इस टाइप से। अगर आप यहाँ पे मिरर रखो तो ये मिरर इमेज बनेगी, कैसी बनेगी, मिरर इमेज बनेगी, कुछ इस टाइप से बनेगी, ठीक है ना। फिर यहाँ पे ऐसा आएगा और फिर इस टाइप से और फिर इस टाइप से, यानी इसकी मिरर इमेज बनेगी इस टाइप से मिरर रखने पर, ठीक है ना। अब यहाँ पे होगा क्या, ये मिरर इमेज भी अगर आप ना मानो तो आप ये देख सकते हो रो-, रोटेट हो गया, ठीक है ना। कितने डिग्री रोटेट हुआ, 180 डिग्री। जो नीचे थी वो कहाँ पे आ गई, ऊपर आ गई, 180 डिग्री रोटेट कर गया। तो इसको भी 180 डिग्री रोटेट कर देना है, यानी इस साइड था तो इस साइड हो गया, अगर ये ऊपर है तो ये भी कहाँ जाएगा, नीचे हो जाएगा, बिल्कुल अपोजिट हो गया। मिरर इमेज कर देनी है, ठीक है ना, रोटेट कर देना है। तो इसको रोटेट करेंगे, जो आपको त्रिभुज ऊपर दिखाई दे रहा है वो त्रिभुज कहाँ पे आएगा, वो नीचे की तरफ आ जाएगा, ठीक है ना। फिर दो लाइनें आएंगी और फिर उसके बाद क्या आएगा दोस्तों, सर्कल आएगा। तो कुछ इस टाइप से बनेगा। ये ऑप्शन वन में है, बाकी सब ऑप्शन गलत हैं, तो ऑप्शन वन आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा।
अब देखते हैं question number eleven. Question number eleven में आप देखोगे एक हाथी दिया हुआ है, फिर यहाँ पे दो गायें दे दी, यानी एक से कितने हो गए, दो हो गए। तो इसी प्रकार यहाँ पे तीन दिए हुए हैं तो तीन से कितने होंगे, चार। अब चार दोस्तों एक ही आकृति में, किसमें, तीन वाली में, तो ऑप्शन तीन आपका सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में क्या है, एक यहाँ पे दिया हुआ है दोस्तों वर्ग, वर्ग के अंदर शेप है और शेप के दो साइड में दोस्तों आप देख सकते हो थोड़ा डंडे टाइप से यहाँ पे निकले हुए हैं, ठीक है ना। अब हुआ क्या, जब इसकी सेकंड आकृति देखी तो इसमें भी दोस्तों एक जो चतुर्भुज है, वर्ग दिया हुआ है, बीच में शेप सेम है, जो शेप जो शेप दोस्तों इसमें दी हुई सेम है, वो जो डंडे हैं वो हट गए, जो डंडे हैं वो हट गए। तो यहाँ पे भी क्या होगा, सबसे पहले क्या आएगा, वर्ग आएगा, वर्ग के अंदर क्या आएगा, एक सर्कल आएगा, बस डंडे नहीं आएंगे, तो वर्ग के अंदर सिंपल सर्कल आएगा। ऑप्शन फोर आपका सही आंसर हो जाएगा ट्वेल्व का, ठीक है ना। उसके बाद देखते हैं thirteen, question number thirteen. Question number thirteen में क्या है दोस्तों, देखो जो ये शेप है और ये शेप है, इनमें देखो क्या रिलेशन है। अगर आप ध्यान से देखोगे दोस्तों, अगर आप ध्यान से देखोगे वाइट वाला इस साइड था और दूसरे में कहाँ गया, नीचे आ गया, ये ये वाला ऊपर था इस साइड आ गया, यानी कितने डिग्री रोटेट कर रहा है, नब्बे डिग्री रोटेट कर रहा है। तो ये भी नब्बे डिग्री रोटेट करेगी, जो चीज़ ऊपर है वो इस साइड आएगी, ठीक है ना, जो चीज़ ऊपर है वो इस साइड आएगी। तो मतलब कि कुछ इस टाइप से आपकी जो आकृति है वो बनेगी। और दोस्तों जो ये साइड वाली है ये यहाँ पे ऐसे आ जाएगी, ठीक है ना, और यहाँ पे आएगी डार्क वाली, यहाँ पे आएगी डार्क वाली, तो इस टाइप की आपकी आकृति आएगी। डार्क वाली लेफ्ट साइड और जो डंडे वाली है वो राइट साइड। ऑप्शन फोर आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद question number fourteen, question number fourteen में अगर आप देखोगे सबसे बाहर क्या दिया आपको, एक वर्ग दिया है, वर्ग के अंदर क्या है कि ट्रायंगल है और ये शेडेड है बाहर से, बाहर से क्या है शेडेड है। लेकिन हुआ क्या दूसरी में, जो ट्रायंगल अंदर था वो ट्रायंगल कहाँ पे चला गया, बाहर चला गया, और जो बाहर वर्ग था वो वर्ग कहाँ पे आ गया, अंदर आ गया, और ये क्या हो गई, शेडेड हो गई। तो सिमिलरली यहाँ पे भी यही रूल लगेगा। यहाँ पे क्या दिया है दोस्तों, बाहर क्या दिया है, सर्कल दिया है, अंदर क्या दिया, एक वर्ग दिया है और ये शेडेड है। तो सर जो वर्ग है वो तो चला जाएगा बाहर, सर्कल आ जाएगा अंदर, और क्या हो जाएगा, शेडेड हो जाएगा। क्या हो जाएगा, शेडेड। तो इस टाइप का बनेगा, जो कि आप देख सकते हो ऑप्शन वन में है। ऑप्शन वन आपका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में अगर आप ध्यान से देखो तो तीन जो सर्कल है इस टाइप से दिए हुए हैं, जॉइंट है एक दूसरे से, और हर तीनों में क्या है, दो दो दोस्तों आपको लाइनें मिलेंगी, दो दो क्या मिलेगी, लाइनें। लेकिन जब आप दोस्तों अगली सेकंड आकृति में देखोगे तो जो सर्कल की पोजीशन तो सेम है, लेकिन जो लाइनें थी बिल्कुल क्लोज आ गई, बिल्कुल डार्क हो गई, बिल्कुल क्लोज आ गई, बिल्कुल क्या होगी दोस्तों, लाइनें डार्क हो गई। क्या होगी, डार्क हो गई। अब इसमें देखो, इसमें दिए हैं ट्रायंगल, इसमें क्या दिए हैं, ट्रायंगल दिए हैं तीन, वन ट्रायंगल, ठीक है ना, फिर दोस्तों यहाँ पे टू ट्रायंगल, फिर यहाँ पे दोस्तों थ्री ट्रायंगल। अब ट्रायंगल के बाहर क्या है, लाइनें दी हुई हैं। तो जिस प्रकार इसमें लाइनें क्लोज आ गई, यहाँ पे भी दोस्तों लाइनें क्लोज आ जाएंगी। कहाँ पे आ जाएंगी, क्लोज आ जाएंगी लाइनें। तो कैसी आकृति बनेगी मैं यहाँ पे बना के दिखाता हूँ। सबसे पहले एक ट्रायंगल बनाता हूँ मैं, ठीक है ना, फिर एक ट्रायंगल ये बन गया और फिर एक ट्रायंगल ये बन गया। तो क्लोज आने के बाद दोस्तों ये वाली साइडें थोड़ी सी डार्क हो जाएंगी, ये वाली साइडें थोड़ी सी क्या हो जाएंगी, डार्क हो जाएंगी, ठीक है ना। तो अगर आप देखोगे ध्यान से, ये वाली साइडें डार्क होगी, बीच में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, बीच में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब डार्क दोस्तों इसमें भी, इसमें भी लगभग सभी में है, लेकिन मेन क्या है बीच में देखो, इसमें दोस्तों ट्रायंगल का जो बीच वाला हिस्सा अलग है, इसमें डार्क कर दिया, इसमें तो बिल्कुल ही चेंज कर दिया, तीन तो कटी गई, बीच में दोस्तों बिल्कुल सेम रहेगा इसी टाइप से। तो ऑप्शन तीन आपका सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा। उसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की। सिक्सटीन में दोस्तों अगर हम इस एरो की बात करें, नीचे है इसकी डायरेक्शन, लेकिन सेकंड ऑप्शन में ये कहाँ चलेगी, इस साइड चलेगी, ऊपर चलेगी, यानी कि पहले में नीचे थी डायरेक्शन, अब कहाँ चलेगी, इस साइड चलेगी। तो कितना रोटेट हुआ होगा, नाइन्टी तो बनेगा यहाँ तक, ठीक है ना। देखो ये बनेगा फोर्टी फाइव, कितना बनेगा फोर्टी फाइव, फिर फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव, नाइन्टी, फिर नाइन्टी और फोर्टी फाइव कितना बनेगा, वन थर्टी फाइव बनेगा क्लॉक वाइज डायरेक्शन में। क्लॉक वाइज डायरेक्शन में वन फोर्टी और वन थर्टी फाइव घूम गया। तो इसको भी घुमाओ, कहाँ पे है ये, ऊपर की तरफ है, क्लॉक वाइज डायरेक्शन में वन थर्टी फाइव घूमेगा। तो कैसे बनेगा, ऊपर की तरफ है, फिर आएगा, पहले आएगा पैंतालीस, फिर आएगा नब्बे, फिर आएगा वन थर्टी फाइव। तो कुछ इस टाइप से बनेगा, इस डायरेक्शन में आएगा। यानी जो ये ऊपर है एरो, ये वाला, ये एरो कहाँ पे आएगा, इस टाइप से नीचे आएगा, और जो बीच में एरो है ये कुछ इस टाइप से आ जाएंगे, ठीक है ना। तो इस टाइप की आकृति आपको ढूंढनी है कौन सी है। अगर आप ध्यान से देखोगे तो ऑप्शन बी वाली आकृति आपको ऐसी ही दिखाई देगी, ठीक है ना। ऑप्शन बी वाली आकृति आपको ऐसे ही दिखाई देगी, तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन बहुत ही ईजी है, आपको देखने से ही आंसर पता चल गया होगा। सर्कल है, छोटा हो गया और शेडेड हो गया, ट्रायंगल है, छोटा हो जाएगा और शेडेड हो जाएगा, ऑप्शन बी आपका सही आंसर आ जाएगा। उसके बाद बात करते हैं ऑप्शन क्वेश्चन नंबर एटीन की। एटीन में आप देखो दोस्तों के लिखा था, क्या लिखा था, के लिखा था। इस के को दोस्तों रोटेट कर दिया, ये के ऐसे था, इसको मैंने नाइन्टी डिग्री रोटेट कर दिया और ऐसे बना दिया, ठीक है, नाइन्टी डिग्री रोटेट कर दिया, ऐसे बना दिया, तो ऐसे रोटेट हो गया नाइन्टी डिग्री। अब ये आर है, क्या है, आर है, इसको नाइन्टी डिग्री रोटेट करूंगा तो एक ऐसे आएगा, इस टाइप से आएगा, खड़ा हो जाएगा, ठीक है ना। अब रोटेट करने के बाद और क्या काम किया, दूसरी साइड भी के बना दिया, तो इसमें भी दूसरी साइड भी हम क्या बना देंगे, आर बना देंगे। और दूसरी साइड जो के बना है उसको क्या कर दिया, शेडेड कर दिया, तो दूसरी साइड जो आर बना है उसको भी हम क्या कर देंगे, शेडेड कर देंगे। तो कुछ इस टाइप से आपकी शेप बनेगी, जो कि ऑप्शन नंबर फोर में है। ऑप्शन नंबर फोर आपका सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। उम्मीद आपको समझ में आ गया होगा। देखो एक बार दोबारा बता देता हूँ क्या था यहाँ पे, के था, के को दोस्तों जो के सीधा था तो के क्या हो गया यहाँ पे, मुड़ गया, ऐसे हो गया, ठीक है ना। आर दोस्तों पहले ही मुड़ा हुआ था तो खड़ा होगा तो इस टाइप से हो जाएगा। अब दो दूसरी साइड भी के बना दिया तो यहाँ पे दूसरी साइड भी आर बना दिया, जो दूसरी साइड बनाया है उसको शेडेड कर दो, दूसरी साइड जो आर बनाया उसको भी शेडेड कर दो, तो फोर्थ आपका सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं दोस्तों नाइनटीन की। नाइनटीन में क्या हुआ दोस्तों, यहाँ पे देखो शेप दी हुई थी, ठीक है ना, एक ट्रायंगल दिया हुआ है आपको इस टाइप से। ये ट्रायंगल क्या है दोस्तों, इस कोने से इस कोने पे चला गया, ठीक है ना, इस कोने से कहाँ चला गया, इस कोने पे चला गया, यानी कि किस डायरेक्शन में घूम गया, इस दिशा में घूम गया, यहाँ से यहाँ पे घूम गया। अब इसमें देखो ट्रायंगल किस कोने पे है, इस कोने पे है, यानी कि यहाँ पे है, तो ये भी घूमेगा इसी दिशा में, तो इस दिशा में घूमेगा ऐसे, तो कैसा आएगा, इस कोने पे आ जाएगा, यानी कि पहले वाले जैसा आएगा, तो पहले वाले जैसा आएगा, ठीक है ना, इस टाइप से। दो मिनट, नहीं नहीं इस टाइप से नहीं आएगा, दो मिनट। यहाँ पे देखो, यहाँ पे मिरर इमेज बनेगी, क्या बनेगी, मिरर इमेज। क्यों, ये वाला क्या था, ऐसे था, मिरर इमेज में कैसा बनेगा, इस टाइप से बनेगा, और देखो इस टाइप से ये है हमारा आ जाएगा। अब इसकी भी क्या बनानी है, मिरर इमेज, इसकी भी क्या बनानी है, मिरर इमेज। तो इसकी मिरर इमेज कैसे बनेगी, कुछ इस टाइप से बनेगी, ठीक है ना, और ये आ जाएगा ऐसे, कैसे आएगा, इस टाइप से आ जाएगा, ठीक है ना। जो लाइनें लगेंगी आपकी, जो लाइनें लगेंगी दोस्तों आपकी इसकी मिरर इमेज में, वो कैसे लगेगी, इस टाइप की लाइनें आएंगी, तो इस टाइप की शेप आपकी आने वाली है। अब पहला नहीं होगा, तीसरा नहीं होगा, दूसरे चौथे में से कोई एक होगा। अब दूसरे चौथे में डिफरेंस किसमें, लाइन में, इसमें सीधी लाइन है दूसरे में, लेकिन सीधी लाइनें नहीं आएंगी, आप देख सकते हो टेढ़ी लाइनें आएंगी, तो चौथे वाला आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों ऑप्शन नंबर, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे ट्वेंटी की, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की बात करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी अगर आप ध्यान से देखोगे तो बहुत ही ईजी क्वेश्चन है ये भी। आपको क्या दिया है, एक यहाँ पे दोस्तों वर्ग दिया है, वर्ग के अंदर क्या दिया, एक सर्कल दिया है यहाँ पे। दूसरे सेट में क्या हुआ, यहाँ पे दोस्तों चार लाइनें लग गई, क्या लग गई, चार लाइनें। जितने भी इसके कोने हैं बाहर वाली आकृति के, चार कोने हैं तो चार लाइनें आपकी लग गई। अब सेम काम दोस्तों इसमें होगा, क्या दिया है, त्रिभुज, बीच में क्या दिया है, सर्कल, त्रिभुज में तीन भुजा है तो यहाँ पे तीन लाइनें लग जाएंगी, तो इस टाइप की आपकी आकृति बनेगी। तो ऑप्शन जो आपका दोस्तों क्या होगा, पहले वाला है वो सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है ना। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन होते हैं, आपको आपको क्या करना है, रिलेशन ढूंढना है, वही रिलेशन आपको यहाँ पे लगा देना है, ठीक है ना। इक्कीसवां क्वेश्चन देखो दोस्तों, क्या दिया है इक्कीसवें क्वेश्चन में, एक आकृति ऐसे है, ऐसे है, फिर बीच में ये दिया है। तो हुआ क्या, बीच वाला डंडा तो ऐसे रहा, जो ये वाला था उल्टा हो गया और ऊपर वाला भी उल्टा हो गया, कुछ ऐसे बन गया, ठीक है ना। अब सेम काम दोस्तों यहाँ पे होगा, इसमें क्या होगा, डंडा तो ऐसे ही रहेगा, ये वाला बनेगा ऐसे और ये वाला बनेगा ऐसे, तो ये वाला ही शेप देखो किसमें दी है, चौथे में दी है, तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। इस टाइप से क्वेश्चन करने होते हैं। उसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, अभी करवाया तो इस टाइप का क्वेश्चन वही आ गया, बस इसमें बीच में लाइनें नहीं है, शेडेड नहीं है। ये दोस्तों जो त्रिभुज दिया है इसकी जो मिरर इमेज बनेगी ऐसी बनेगी, ठीक है ना। इसकी मिरर इमेज कैसी बनेगी, ऐसी। तो यहाँ पे इसकी मिरर इमेज बनाओ, इसकी मिरर इमेज कैसी बनेगी, इस टाइप से बनेगी। तो इस टाइप की आकृति कौन सी है, पहले वाली ही है, ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है, तो पहले वाला ही आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। उसके बाद एक और बहुत ही ईजी क्वेश्चन, सर्कल दिया है, अगली आकृति में जाके क्या हो गया सेकंड में, इसके ऊपर एक सर्कल और आ गया। अब यहाँ पे क्या है, वर्ग दिया है, आगे जाके इसके ऊपर एक वर्ग और आ जाएगा, ठीक है ना, एक वर्ग और आ जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों ध्यान से देखो, एक वर्ग और आना चाहिए। अब एक वर्ग और आएगा, वैसे तो सेकंड में दिया है वर्ग, लेकिन इसमें थोड़ा गलत दिया है। वर्ग आएगा किस हिसाब से, वर्ग और उसके ऊपर वर्ग आएगा। अब या तो दोस्तों यहाँ पे क्या हुआ होगा, मिसप्रिंट हो गया होगा, ठीक है ना, क्या हुआ होगा, मिसप्रिंट हो गया होगा। तो आएगा तो दोस्तों सेकंड ही, लेकिन ये थोड़ा मिसप्रिंट हो गया, कुछ इस टाइप से बनेगा। तो ऑप्शन दो आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि बाकी सब तो बिल्कुल अलग है, उनमें तो वर्ग आया ही नहीं, वो तो हो नहीं सकते। तो दूसरे में मिसप्रिंट है, लेकिन आएगा दूसरा ऑप्शन कुछ इस टाइप से बन के आएगा, ठीक है ना। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। ट्वेंटी फोर में देखो बिल्कुल ध्यान से, क्या दिया है, वर्ग दिया है, जिसमें कितनी भुजा है, चार। आगे क्या हुआ, इसके अंदर त्रिभुज आ गया जिसकी भुजा कितनी है, तीन। यानी जो आकृति पहले दी हुई थी चार भुजा वाली, उसके बाद वाली आकृति में वो तो रही, वर्ग तो रही, लेकिन उसके अंदर एक कम भुजा की यानी कि तीन भुजा की एक आकृति आ गई। अब यहाँ ये हमारे पास क्या है, पंचभुज है, जिसमें कितनी भुजा है, पाँच, ठीक है ना, पाँच भुजा है। अब जब इसके बाद वाली आकृति आएगी तो पाँच भुजा तो रहेगी ही रहेंगी, लेकिन होगा क्या, एक कम यानी चार भुजा वाली आकृति अंदर आ जाएगी। तो चार भुजा वाली कोई भी आकृति आप बना दो वो अंदर आ जाएगी। तो ऐसा सा आपको ढूंढना है, ध्यान से देखो, बिल्कुल साफ पता चल रहा है, ऑप्शन दो आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। उसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव की। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव में आप देखोगे यहाँ पे दोस्तों दो आपको क्या दिए हैं, बार दिए हैं, या आप सिंपल समझो कि दो आपको चतुर्भुज दिए हैं, एक छोटा एक बड़ा। हुआ क्या, ऊपर बड़ा चतुर्भुज था, नीचे छोटा था, लेकिन बदल गए। छोटा चतुर्भुज कहाँ चला गया ऊपर, और बड़ा कहाँ गया नीचे, बदल गए। अब बदले तो हैं, साथ में क्या हुआ, जो छोटे वाला था ऊपर चला गया, उसमें क्या हो गया, शेडेड हो गया, उसमें क्या हो गया, शेडेड हो गया। तो सबसे पहले आपको यही काम करना है, इनकी पोजीशन बदलनी है। एक बड़ा है एक छोटा यहाँ पे दिया हुआ शेप, सेम सेम शेप है लेकिन छोटी बड़ी है। तो बड़े वाले लेफ्ट साइड है, इसको कर दो राइट साइड, इसको कर दो राइट साइड। छोटे वाली राइट साइड है, इसको कर दो लेफ्ट साइड, ठीक है ना। और छोटी वाली में क्या कर दो, शेडेड कर दो। तो इस टाइप की आकृति आपकी आएगी, जो कि ऑप्शन फर्स्ट में दी हुई है। ऑप्शन फर्स्ट आपका यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। अब देखते हैं question number twenty six. Question number twenty six बहुत ही ईजी है दोस्तों। इसमें दो, देखो मुंह कहाँ खुला है, ऊपर, इसमें कहाँ खुला है, राइट साइड, यानी कितना डिग्री घूम गया, 90 डिग्री घूम गया, वो भी किस दिशा में, घड़ी की दिशा में, ठीक है ना, जैसे घड़ी की सुई घूमती है उस दिशा में। अब इसमें भी आपको क्या करना है, इसको भी आपको कितने डिग्री घुमाना है, 90 डिग्री घुमाना है। तो 90 डिग्री घुमाएंगे कैसा बनेगा, देखो ये क्या दिया है, इस टाइप से दिया है। तो सबसे पहले मैं इसकी बात करूँगा, इसको 90 घुमाऊंगा तो ऐसे आएगा, इसको 90 घुमाऊंगा तो ऐसे आएगा। अब बीच में क्या बचा ये और ऐसे, तो इस टाइप की शेप आपकी बनेगी 90 डिग्री घूम के। तो 26 में इस टाइप की शेप कौन सी बनी है, दूसरे वाले ऑप्शन में बनी है, तो ऑप्शन दूसरा आपका सही उत्तर यहाँ पे हो जाएगा। 27 की बात करें दोस्तों, 27 में अगर आप ध्यान से देखोगे एक सर्कल था, हुआ क्या, इस सर्कल के दो हिस्से कर दिए और दो हिस्से ऐसे साइड में लगा दिए, ठीक है ना। अब यहाँ पे क्या दिया है, एक वर्ग दिया है, तो इस वर्ग के भी दो हिस्से करेंगे तो एक हिस्सा यहाँ पे और एक, एक हिस्सा यहाँ पे, तो इसके भी साइड में दो हिस्से आएंगे। तो ऐसा किस में दिया हुआ है, ट्वेंटी सेवन वाले में, ऑप्शन तीन में दिया है, तो ऑप्शन तीन आपका सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा। फोर नहीं होगा क्योंकि इसमें जो दिशा दी हुई है वो ऊपर नीचे दी हुई है, ऐसा ही दूसरे में दिया है, ये भी नहीं होगा। इसमें दोस्तों इसके ऊपर ही डाल दिया है तो ये भी नहीं होगा, ठीक है ना। तो तीसरा आपका सही हो जाएगा। उसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की। ट्वेंटी एट में अगर आप ध्यान से देखो, एक वर्ग दिया था चार भुजा वाला, एक के कितने बन गए, तीन बन गए, और पहले में शेडेड था, अब दोस्तों शेडेड नहीं रहा। सेम काम आपको यहाँ पे करना है, क्या दिया है, त्रिभुज, तो त्रिभुज कितने बनेंगे, तीन, एक दो तीन। अब पहले में शेडेड था, शेडेड नहीं रहा, लेकिन इस वाले में अगर आप देखोगे तीसरे वाले में पहले ही शेडेड नहीं है, अगर नहीं है तो फिर अब शेडेड हो जाएगा। समझ में आ रही है बात? अगर शेडेड था तो हट गया, अगर नहीं है शेडेड पहले ही हटा हुआ है तब के बाद शेडेड हो जाएगा। तो तीन त्रिभुज आएंगे और वो भी कैसे होंगे, शेडेड होंगे। कैसे होंगे, शेडेड। तो अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे ऑप्शन तीन में ही ऐसा दिया हुआ है, तो ऑप्शन तीन आपका सही उत्तर हो जाएगा। तो बहुत ही ईजी दोस्तों क्वेश्चन आते हैं, बस आपको एक बार पैटर्न को समझना है। अब इसमें देखो दोस्तों, इसमें क्या है, ऊपर दिए हैं तीन त्रिभुज और नीचे दिया है एक चतुर्भुज। अगली आकृति में हुआ क्या, जो त्रिभुज तीन थे छोटे छोटे, उनके नाम का दोस्तों एक बड़ा त्रिभुज बन गया, और जो नीचे एक बड़ी आकृति दी हुई थी चतुर्भुज वाली, वो उसके नाम की दोस्तों तीन छोटी छोटी आकृतियाँ यहाँ पे आ गई। और साथ ही क्या हुआ, ऊपर जो छोटे छोटे त्रिभुज थे वो दोस्तों कैसे थे, शेडेड थे। कैसे थे, शेडेड थे, लेकिन बाद में जाके वो क्या हो गए, शेडेड से हट गए। ठीक है, अब आपको समझ में आ गया होगा रिलेशन क्या लगा है, यानी जो नीचे एक था वो तीन बन गए, ऊपर तीन थे वो एक बन गया, बड़ा बन गया, और शेडेड थे शेडेड से हट गए। अब सेम काम यहाँ पे होगा, जो ऊपर आकृति तीन दी हुई है वो तो एक बड़ी बन जाएगी, एक ही रहेगी, और नीचे जो बड़ी आकृति दी है सर्कल, ठीक है ना, वो छोटी होकर तीन आ जाएंगी, तो तीन सर्कल नीचे आ जाएंगे। तो इस टाइप की आकृति आपको ढूंढनी है, और आप ध्यान से देखोगे तो इस टाइप की आकृति पहले और दूसरे में है, बस पहले में क्या फ़र्क है, शेडेड है तो शेडेड नहीं आएगी, जैसे आप देख सकते हो एक से दो जाने पे शेडेड नहीं रही, तो इसका मतलब पहली तो नहीं होगी, तो फिर कौन सी होगी, ऑप्शन सेकंड वाली आपकी सही आंसर यहाँ पे हो जाएगी। अब देखते हैं दोस्तों question number thirty, last question है हमारा। थर्टी में तीन फिगर दी हुई है, वन टू थ्री, एक सर्कल है, एक उसके नीचे त्रिभुज है, फिर सबसे नीचे क्या है, वर्ग है। अगर आप ध्यान से देखोगे बीच में सर ट्रायंगल है तो ट्रायंगल ही रहा, ठीक है ना। सबसे ऊपर दोस्तों क्या था, सर्कल था, वो सबसे नीचे आ गया, और सबसे नीचे वर्ग था वो सबसे ऊपर चला गया, ठीक है ना। और बीच वाली जो शेप है वो शेडेड हो गई। तो ये वाला आपको दोस्तों यहाँ पे क्या लगाना है, ये वाली रिलेशन आपको लगानी है तीसरे में और बताना है चौथे नंबर पे क्या आएगा। तो मैं आपको बता देता हूँ, बीच वाली बीच में रहेगी और शेडेड हो जाएगी, नीचे वाली ऊपर जाएगी, ऊपर वाली नीचे आएगी। तो मैंने सब कुछ आपको बता दिया है। अब आपको क्या करना है, इस थर्टी वाले क्वेश्चन का कमेंट करके बताना है सही उत्तर क्या है नीचे, ठीक है ना। तो देखते हैं सबसे पहले कौन बताएगा और कौन कौन सही बताएगा इस क्वेश्चन का आंसर। और एक और बात आपको बतानी है, तीस में से आपके कितने क्वेश्चन सही गए हैं दोस्तों, तो एक बार कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो आपको कैसी लगी ये भी कमेंट करके बताएं और वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने सभी साथियों के साथ शेयर जरूर करें दोस्तों। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों, क्योंकि इस चैनल पर आपको और भी आगे बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियोस मिलने वाली है। तो सब्सक्राइब करने से उन वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएगी। तो चलिए दोस्तों, मिलता हूं आपको एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए मेरे साथ जुड़े रहिएगा। जय हिंद, जय भारत, जय navodaya.